तो हमारे खास कार्यक्रम पहचान में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है ओम प्रकाश बैरवा जी और जन्म मृत्यु पंजीकरण को लेकर ये महत्वपूर्ण जानकारी दे रहे हैं। तो वहीं एक नेहा हमारे साथ कॉलर जुड़ चुकी हैं झालावाड़ से, उनका रुख कर लेते हैं। नेहा जी, स्वागत है आपका फर्स्ट इंडिया में। आप क्या सवाल करना चाहते हैं?
जी मैडम, मैं बत, बताना चाहती हूँ कि हमारे घर एक बेटी का जन्म हुआ है अभी कुछ समय पहले, लेकिन उनका नाम हम अभी डिसाइड नहीं कर पाए हैं। तो मैं जानना चाहती थी कि क्या बिना नाम के ही जन्म प्रमाण पत्र बनाया जा सकता है, और अगर ऐसा है तो नाम कब तक इसमें ऐड किया जा सकता है?
नेहा जी, बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखिए, चूँकि हम नामकरण की जो हमारी व्यवस्था है उसमें थोड़ा डिले करते हैं, तो हम बिना नाम के पंजीयन, माता का नाम, पिता का नाम, अपना पता और उस बिना नाम से भी पंजीयन करा सकते हैं। और बाद में एक साल तक हम निशुल्क बच्ची का जो भी नाम रखेंगे वो नाम जुड़वा के फिर पुनः उसी इसी पंजीयन क्रमांक से प्रमाण पत्र आपको नामजद प्रमाण पत्र मिल जाएगा, पंजीयन क्रमांक यही रहेगा। और पंद्रह साल तक का इस तरीके के जो बिना नाम के प्रमाण पत्र हैं उनमें पंद्रह साल तक नाम दर्ज कराया जा सकता है, ये व्यवस्था है पहचान पोर्टल पर।
चलिए, वहीं एक, एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं श्री गंगानगर जिले से संदीप जी, उनका रुख कर लेते हैं। संदीप जी, स्वागत है आपका फर्स्ट इंडिया में, आप अपना सवाल कर सकते हैं। जी संदीप जी, आप तक आवाज पहुंच रही है? चलिए, उनसा हमारा संपर्क जो है वो टूट गया है। तो वहीं दिगेंद्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं झालरापाटन से, उनका रुख कर लेते हैं। दिगेंद्र जी, क्या कुछ पूछना चाहते हैं आप? दिगेंद्र जी, आप तक आवाज पहुंच रही है? लगता है उन उनका भी संपर्क जो है हमसे टूट गया है। मेरे जहन में भी कई सवाल यहाँ पर आ रहे थे। ओम प्रकाश जी, मैं अपना सवाल आपसे कर लेती हूँ। एक राज ई वोल्ट जो है उससे जुड़ने की बात यहाँ पर सामने आई थी जन्म मृत्यु पंजीकरण को लेकर। साथ ही अगर हम इलेक्शन की अगर हम बात ले लें, अगर वोटिंग जो होता है तो उसके साथ कैसे इसे कनेक्ट किया जा सकता है, चाहे भामाशाह को लेकर ले लें या आधार कार्ड को लेकर, कैसे उसे कनेक्ट किया जा सकता है?
देखिए, हर व्यक्ति का अपना जैसे जन्म प्रमाण पत्र है, अपने जो शैक्षणिक योग्यता है उनके प्रमाण पत्र हैं, अपना driving license है, इस तरीके के जो प्रमाण पत्र हैं जो हम अभी तक उनको या तो हमारे मेल में रखते हैं या हम उनकी हार्ड कॉपी अपने यहाँ फाइल में सुरक्षित रखते हैं। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कि राजस्थान सरकार ने, हमारे सूचना प्रौद्योगिकी विभाग ने एक राज ई वॉल्ट की व्यवस्था माननीय मुख्यमंत्री महोदया के निर्देशानुसार दी है, जिसमें एक जीबी तक का राज ई वॉल्ट अकाउंट प्रत्येक व्यक्ति अपना आ, आ, खोल सकता है और एक जीबी तक के डॉक्यूमेंट जिसमें सरकार के विभिन्न विभागों के द्वारा जो भी प्रमाण पत्र जारी किए जाते हैं वो प्रमाण पत्र स्वतः ही राज ई वॉल्ट में स्टोर होने के लिए आ जाते हैं और व्यक्ति अपना खुद का भी कोई प्रमाण पत्र जो पहले उसके पास जारी किया हुआ है उसको स्कैन करके अपने उस ई वॉल्ट अकाउंट में रख सकता है। तो ये एक बहुत अच्छी व्यवस्था कि आज हम पोर्टल पे जाएं, अपना जो राज ई वॉल्ट अकाउंट है उस अकाउंट को खोल के हमारे जो भी डॉक्यूमेंट हैं जो गवर्नमेंट जारी करती है, सरकार के विभिन्न विभाग जारी करते हैं, वो स्वतः ही इससे इंटीग्रेट होके उस पर आ जाते हैं।
जी।
तो हमने सबसे पहले राजस्थान में इस व्यवस्था को जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र से हमने इसको लागू किया है कि जैसे ही किसी बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र हमारे यहाँ पोर्टल पे जारी होता है तो उसका राज ई वॉल्ट में अकाउंट खुलकर और उसके राज ई वॉल्ट में उसका प्रमाण पत्र संरक्षित सुरक्षित स्टोर उसका हो जाता है।
तो क्या ये ताउम्र रहने वाला है जब तक उसको वहां से नहीं हटाया जाएगा?
जी जी जी।
चलिए, वहीं एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, कमल जी श्री गंगानगर से। कमल जी, क्या कुछ पूछना चाहते हैं? स्वागत आपका फर्स्ट इंडिया में, आप अपना सवाल कर सकते हैं।
सर नमस्कार।
हाँ नमस्कार,
आ, सबसे पहले मैं सर first India news का आभार प्रकट करता हूं कि वो समय समय पर हमारे को ऐसी रोचक जानकारियां दिलवाते हैं आपके
जी धन्यवाद।
thank you.
मार्फत। और मेरा क्वेश्चन ये था सर कि क्या बिना नाम के भी हम जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हैं क्या?
जी जी
और बना सकते हैं तो फिर कितने टाइम बाद इसमें नाम जोड़ सकते हैं?
जी।
इसका कोई शुल्क लगता है क्या? दूसरा सर मेरा एक एक छोटा सा सजेशन भी ये था, क्या समय समय पर विभाग द्वारा इनके शिविर नहीं लगाए जा सकते क्या?
देखिए मैंने हम्म
क्योंकि मेरा अनुभव ये है सर कि डिपार्टमेंट्स या पालिका परिषद जहाँ पे भी ये पंजीकरण होता है वहाँ ज़्यादातर नागरिक परेशान होते हैं।
जी जी।
तो क्या विभाग द्वारा ये मुहिम ऐसी चलाई जा सकती है कि तीन महीने में एक बार कैंप लगे और जन्म मृत्यु का रजिस्ट्रेशन हो सके? Thank you.
देखिए, एक तो आपने बिना नाम का प्रमाण पत्र का सवाल किया है, तो मैं पहले भी अभी मैंने एक दर्शक ने सवाल किया था कि बिना नाम का प्रमाण पत्र जारी किया जाता है और 15 साल तक आप नामजद प्रमाण पत्र उसी पंजीयन संख्या पे आप बच्चे का नाम लिखवा के जुड़वा सकते हैं। जहाँ तक शुल्क की बात है तो एक साल तक कोई शुल्क नहीं है और एक साल के बाद में पाँच रुपये का जो शुल्क है उसके शुल्क सहित आप बच्चे का नामकरण सहित प्रमाण पत्र जारी करा सकते हैं। और अभी हमने ये पहचान पोर्टल के माध्यम से छत्तीस हज़ार तो ई मित्र केंद्र और आप स्वयं भी अप्लाई कर सकते हैं। और हम एवरी डे एक हमारे यहाँ पे पूरी टीम काम करती है जो जिस व्यक्ति ने भी जो आवेदन किया है पोर्टल पे उसकी मॉनिटर करती है कि रजिस्ट्रार ने उस प्रमाण पत्र को जारी किया या नहीं किया, वो हम यहाँ से इसकी मॉनिटरिंग का काम करते हैं। तो ये तो एवरी डे हमने व्यवस्था की हुई है, इसलिए इसमें शिविर का आ, मैं समझता हूँ कि वेट आ, करने की आवश्यकता नहीं है। और इसका जो प्रचार प्रसार है विभिन्न न्यूज़पेपर्स के माध्यम से, न्यूज़ के माध्यम से, और जो कैंप्स हमारे विभिन्न जैसे न्याय आपके द्वारा है उसमें भी हम इस तरीके की व्यवस्था करते हैं कि वहाँ पर पंजीयन के लोगों को अवेयरनेस हो।
जी।
और
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ओम प्रकाश जी, क्योंकि बेहद जरूरी है, बहुत सारे लोग ऐसे जिनको इसकी जानकारी ही नहीं होती, उनको पता ही नहीं होता कि आखिर कहाँ जाएं, ई मित्र जाएं या फिर वेब पोर्टल पर जाएं। उम्मीद करते हैं कि इससे महत्वपूर्ण जानकारी जो है हमारे दर्शकों को आपसे मिली होगी। तो देर ना करिए, अगर आप भी अपना पंजीकरण या अपने बच्चे का पंजीकरण करना चाहते हैं तो सीधा वेब पोर्टल का रुख कीजिए या फिर अपने ई मित्र का रुख कीजिए। चलिए, खास प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही। ओम प्रकाश जी, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप हमारे स्टूडियो में आए और महत्वपूर्ण जानकारियां जो है हमारे दर्शकों से साझा की। चलिए चलिए खास प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
thank you.
आप देखते रहिए फर्स्ट इंडिया। नमस्कार।